हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं? Consider the situation as shown in the figure, find the minimum value of small m so that the block do not move. ये हमारे पास गिवन दे रखा है, ये ये ब्लॉक सिक्स के जी का ब्लॉक। अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि स्मॉल एम मास की वैल्यू क्या रखी जाए, minimum value of small m, ताकि ये ब्लॉक स्लाइड ना करे, मतलब कि ये पूरा ये पूरा ब्लॉक इस डायरेक्शन में मूव ना करे, या मैं बोल सकता हूँ पूरा सिस्टम इन इक्विलिब्रियम में रहे, ठीक है ना। तो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे नीचे की ओर लग रहा होगा एक 60 न्यूटन का वेट एम जी, क्लियर। अच्छा, अब इस पूरे सिस्टम की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे पूरे सिस्टम की बात करूँ मैं तो इसका वेट नीचे की ओर लग रहा होगा 10 plus small m into g, यहाँ से लग रहा होगा एक friction, ठीक है, लिमिटिंग friction. अब देखिए समझिएगा, ये ब्लॉक नीचे की ओर 60 न्यूटन लगा रहा होगा और ये खींचना की कोशिश कर रहा होगा, और यहाँ पे एफ आर लिमिटिंग लग रहा होगा एट द बाउंड्री कंडीशन। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की वैल्यू जो होगी वो इसके बराबर होगी, एन की वैल्यू इसके बराबर होगी। तो यहाँ से हम लोग एफ आर लिमिटिंग निकाल सकते हैं। एफ आर लिमिटिंग हो जाएगा म्यू इंटू एन, म्यू की वैल्यू हो जाएगी एन, एन की value ten plus small m g, clear. अब यहाँ पे देखिए फॉर इक्विलिब्रियम कंडीशन, क्योंकि ब्लॉक ये पूरा सिस्टम मूव नहीं करेगा, इक्विलिब्रियम कंडीशन की बात कर रहा हूँ। For equilibrium condition, for equilibrium condition जो खींचने वाला फोर्स, ये 60 न्यूटन इसको खींचने की कोशिश कर रहा है और ये friction अपोज कर रहा है, तो ये mg की वैल्यू जो है that should be less than, या मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे 60 न्यूटन जो है, ये 60 newton that should be less than F R limiting. तो 60 न्यूटन लेस देन यहाँ हो जाएगा mu 10 plus small m into g, ये जी से ये 10 कट गया, 6 इज लेस देन म्यू की वैल्यू कुछ गिवन दे रखी है, म्यू की वैल्यू दे रखी है वन बाई थ्री, और ये 10 प्लस स्मॉल एम। जब आप इसको सॉल्व करेंगे 18 that should be less than 10 plus small m, 18 minus 10 that should be less than small m, eight should, eight की वैल्यू एम से छोटी होनी चाहिए, मतलब कि एम की वैल्यू 8 से ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए, है ना। तो for equilibrium condition, for for equilibrium condition M must be greater than, M की value must be greater than 8 होनी चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। तो m की वैल्यू मिनिमम पूछा गया है, तो m की वैल्यू मिनिमम हो जाएगी 8 केजी, तो मिनिमम वेट इतना होगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस मत करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching this.